अस्सलाम वालेकुम students, I am Rimsha Sehar, your on screen chemistry instructor from tutoria.pk। Students आगे चलते हैं Aliphatic Hydrocarbons में स्टार्ट करते हैं अपना next topic, that is general methods for the preparation of alkanes. तो स्टूडेंट्स हमने डिस्कस किया, हमने इंट्रोड्यूस किया कि पहले alkanes क्या होते हैं, देन हमने उसका नॉमेनक्लेचर देखा कि आप नेमिंग कैसे करते हैं in the case of alkanes. अब स्टूडेंट्स हम आगे चलते हैं, देखते हैं कि आप alkanes को प्रिपेयर कैसे कर सकते हैं मुख्तलिफ मेथड्स के थ्रू। स्टूडेंट्स याद रखिएगा आपके पास चार से पांच मुख्तलिफ तरह के मेथड्स हैं, वन बाय वन हम इनको डिस्कस करेंगे। सबसे पहले स्टूडेंट्स आपके पास आता है hydrogenation of unsaturated hydrocarbons. Unsaturated hydrocarbons का मतलब ये है कि स्टूडेंट्स आपके पास that hydrocarbons that are having double bond और अ triple bond. अब ये तो हो गए स्टूडेंट्स हमारे पास अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स। अब स्टूडेंट्स आपके पास क्या करना है आपने कि अक्रॉस द double और triple bond जब आप हाइड्रोजन ऐड करते हैं तो स्टूडेंट्स आपके पास क्या होता है कि बॉन्ड ब्रेकेज होती है। और टिपिकली स्टूडेंट्स जो आपके पास बॉन्ड ब्रेकेज हो रही होती है वो पाई बॉन्ड की हो रही होती है। वो कैसे, उसको हम डिस्कस करते हैं। यानी कि आपने स्टूडेंट्स क्या करना होता है, अक्रॉस द double bond आपने हाइड्रोजन मॉलिक्यूल ऐड करना है ताकि अनसेचुरेशन उन हाइड्रोकार्बन्स में से ख़त्म हो जाए और वो hydrocarbons from unsaturated hydrocarbons convert हो जाएं सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स में। अब स्टूडेंट्स इस तमाम ये जो मैंने आपके सामने एक्सप्लेनेशन की है इसको हम in the terms of chemical equation लिखेंगे। स्टूडेंट्स इस रिएक्शन को that involves the hydrogenation of unsaturated hydrocarbons, इसको हम सेबेस्टियन सेंडेंस रिएक्शन कहते हैं। बाय नेम रिएक्शन है, इसलिए स्टूडेंट्स आप इसको ज़्यादा इंपॉर्टेंस देंगे whenever you are trying to memorize these reaction. सबसे पहले तो स्टूडेंट्स हम एक जनरल इक्वेशन लिख लेते हैं। फॉर एग्जांपल कि हम हाइड्रोजनेशन कर रहे हैं एक अनसेचुरेटेड अल्कीन की, जनरल रिएक्शन सबसे पहले लिखेंगे। जनरल रिएक्शन स्टूडेंट्स जब हम, हम जब भी लिखते हैं तो आप याद रखिएगा कि हम अल्काइल ग्रुप की जगह किसी टिपिकल या किसी स्पेसिफिक अल्काइल ग्रुप की जगह हम आर ग्रुप लिख लेते हैं, यानी कि अल्काइल ग्रुप को आर से रिप्रेजेंट कर लेते हैं, रिप्रेजेंटिंग की इतनी चेन इस, इससे ज़्यादा बड़ी भी हो सकती है। अब ये कोई भी आपके पास अल्कीन है, इसके साथ सी एच ग्रुप अटैच्ड है, double bond C H two है, इट मीन्स कि ये आपके पास अनसेचुरेटेड अल्कीन है, अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है। आपने क्या करना है, हाइड्रोजन इसके अंदर ऐड करनी है। अब स्टूडेंट्स ये जो आपके पास टिपिकल रिएक्शन है इसमें हो ये रहा होता है कि hydrogen across the double bond add हो रही होती है। एक हाइड्रोजन का atom across the double bond जो एक कनेक्टेड carbon है उसके साथ उसमें ऐड हो जाता है, एक, जबकि एक ऐड हो जाता है आपके पास इस carbon के अंदर। एज अ रिजल्ट स्टूडेंट्स आपके पास एक अदद अल्केन जनरेट होता है, C H two bond C H three. अब ये स्टूडेंट्स आपके पास अल्कीन से अल्केन में जनरेशन हो गई। अब स्टूडेंट्स याद रखिएगा कि ये रिएक्शन आपके पास बहुत स्लो है, इसको फास्ट करने के लिए आप निकल कैटलिस्ट को यूज़ करते हैं।
और टेम्परेचर स्टूडेंट्स आप लो रखते हैं तकरीबन 200 डिग्री सेल्सियस से लेके 300 डिग्री सेल्सियस तक। इस रिएक्शन को थोड़ा स्पेसिफाई कर लेते हैं, ईथीन की टर्म्स में बात कर लेते हैं। ईथीन है आपके पास C H two double bond C H two, इसमें आपने क्या किया, cross the double bond hydrogen molecule add किया, तो स्टूडेंट्स हमारे पास क्या प्रोड्यूस हुआ 300 डिग्री सेल्सियस के दरमियान, तो स्टूडेंट्स आपके पास जनरेट हुआ ईथेन। अब स्टूडेंट्स सेम यही रिएक्शन हम alkynes की केस में भी कर सकते हैं। वो कैसे कि आपके पास carbon carbon triple bond present है in the case of acetylene या इथाइन की केस में, उसके अंदर भी स्टूडेंट्स हम पहले एक मॉलिक्यूल अगर आप डालें हाइड्रोजन का तो आपके पास इथीन के अंदर कन्वर्जन हो जाएगी, और अगर इथीन के अंदर आप दोबारा एक मॉलिक्यूल हाइड्रोजन का डालेंगे तो आपके पास इथेन के अंदर कन्वर्जन हो जाएगी। जैसे कि आप देख सकते हैं सेम प्रिंसिपल फॉलो कर रहा होगा, यानी कि निकल कैटलिस्ट आप यूज़ कर, कर रहे होंगे और टेम्परेचर यूज़ कर रहे होंगे 200 से 300 डिग्री सेल्सियस का। यहाँ पे स्टूडेंट्स आप एक बात याद रखें कि आप इस केस के अंदर कैटलिस्ट मुख्तलिफ तरह के यूज़ करते हैं, आप निकल यूज़ करते हैं, आप प्लेटिनम यूज़ कर सकते हैं, आप पैलेडियम यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा स्टूडेंट्स आप ये देख सकते हैं कि हाइड्रोजनेशन की केस में आपके पास हो ये रहा होता है कि पाई बॉन्ड ब्रेक हो रहा होता है दोनों केसेस के अंदर, चाहे वो ईथीन हो, चाहे वो triple bond हो, चाहे वो double बॉन्ड हो, दोनों केसेस में आपके पास पाई बॉन्ड ब्रेक हो रहा है, जबकि आपके पास सिग्मा बॉन्ड इंटैक्ट है। तो ये स्टूडेंट्स आपके पास हो गई information regarding hydrogenation of unsaturated hydrocarbon. इससे रिलेटेड एक और इन्फॉर्मेशन भी है स्टूडेंट्स, वो ये है कि आप वेजिटेबल घी प्रोड्यूस करते हैं by the hydrogenation of vegetable oil, क्योंकि स्टूडेंट्स जो आपके पास वेजिटेबल ऑयल है वो अनसेचुरेटेड होता है इन नेचर। आप क्या करते हैं उसकी हाइड्रोजनेशन करते हैं, उसमें आप क्या करते हैं हाइड्रोजन ऐड करते हैं in the presence of catalyst, तो वो आपके पास वेजिटेबल घी में यानी कि अपनी सैचुरेटेड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। हैविंग सेड दैट स्टूडेंट्स आगे चलते हैं, देखते हैं कि आप अल्काइल हेलाइड से कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं अपने रिस्पेक्टिव alkanes. अब स्टूडेंट्स जब हम बात करते हैं अल्काइल हेलाइड्स की, तो इसके लिए भी हम सबसे पहले एक जनरल रिएक्शन लिखेंगे। तो स्टूडेंट्स आपके पास दो तरह के रिएक्शन हैं, दोनों की केस में आप क्या कर रहे हैं कि अल्काइल हेलाइड्स के थ्रू आप alkanes प्रिपेयर कर रहे हैं। सबसे पहला रिएक्शन तो स्टूडेंट्स आपके पास ऐसे है, जनरल हम लिख लेते हैं कि उसमें अल्काइल हेलाइड है, आपके पास अल्काइल ग्रुप है और एक्स रिप्रेजेंट कर रहा है स्टूडेंट्स हमारे पास हेलाइड को। स्टूडेंट्स ये याद रखिएगा कि ये रिएक्शन आपके पास in the presence of zinc हो रहा होता है और जिस हेलोजन के साथ, जिस अल्काइल हेलाइड के साथ आप रिएक्ट करा रहे होते हैं उसी के एसिडिक कंडीशंस के, यानी कि उसी का एसिड आप यूज कर रहे होते हैं ताकि एसिडिक एनवायरनमेंट प्रोवाइड की जा सके अपने रिएजेंट को। आपके पास उसी का एसिड प्रेजेंट है एक्स नेगेटिव, और एज अ रिजल्ट स्टूडेंट्स आपके पास क्या होता है अल्केन जनरेट होता है। कैसे कि आपके पास ये जो हेलाइड होता है, ये जो हेलोजन एटम होता है स्टूडेंट्स, ये रिप्लेस हो जाता है with that of hydrogen. As a result students आपके पास सब्सटीट्यूशन रिएक्शन हो गया ये एक तरह का, R H plus Z N X two. अब स्टूडेंट्स हम थोड़े से हो जाते हैं स्पेसिफिक। फॉर एग्जांपल हमारे पास है मिथाइल आयोडाइड, उसका रिएक्शन हो रहा है जिंक के साथ in the presence of hydrogen iodide. Hydrogen iodide का एक्वस सोल्यूशन है, वो अपनी आयोनिक फॉर्म में प्रेजेंट है, हाइड्रोजन आयंस और आयोडाइड आयंस। अब क्या होगा, यहाँ पे सिंपल आपके पास आयोडीन स्टूडेंट्स रिप्लेस हो जाएगा with that of hydrogen. As a result students आपके पास बन जाएगा मीथेन प्लस जिंक आयोडाइड। अब ये स्टूडेंट्स आपके पास रिएक्शन हो गया, आपने देखा कि अल्काइल हेलाइड से आप कैसे प्रिपेयर करते हैं। उसके अलावा स्टूडेंट्स एक और स्पेसिफिक एग्जांपल है हमारे पास in the form of bromobutane. Two bromobutane है स्टूडेंट्स हमारे पास, C H three C H two C H B R C H three in the presence of hydrogen bromide ये रिएक्शन हो रहा है और जिंक भी आपके पास प्रेजेंट है। एज अ रिजल्ट स्टूडेंट्स क्या होगा, आपके पास ये जो ब्रोमीन है ये रिप्लेस हो जाएगा विद दैट ऑफ हाइड्रोजन और आपके पास स्टूडेंट्स ब्यूटेन जनरेट होगा और बाय प्रोडक्ट जो हैं वो आप ऑलरेडी जानते हैं, C H three C H two C H two C H three. अब स्टूडेंट्स आपके पास अल्काइल हेलाइड से ही एक और रिएक्शन जनरेट होता है जो कि in the presence of palladium charcoal catalyst हो रहा होता है। वो स्टूडेंट्स आपके पास टिपिकल रिएक्शन हाइड्रोजीनोलाइसिस कहलाता है। स्टूडेंट्स उसके अंदर होता क्या है कि आप कोई भी अल्काइल हेलाइड लेते हैं, उसको आप ट्रीट कराते हैं हाइड्रोजन मॉलिक्यूल से। एज अ रिजल्ट स्टूडेंट्स आपके पास एक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होता है जिसमें आपके पास ये हेलोजन रिप्लेस हो जाता है एक हाइड्रोजन से, जबकि स्टूडेंट्स ये वाली हाइड्रोजन रिप्लेस हो जाती है विद दैट ऑफ हेलोजन, यानी कि स्टूडेंट्स आपके पास एक अल्केन जनरेट होता है और एक हाइड्रोजन हेलाइड जनरेट होता है। स्टूडेंट्स इस टिपिकल रिएक्शन को आप कहते हैं hydrogenolysis. Hydrogenolysis is different from that of hydrogenation. क्यों स्टूडेंट्स? क्योंकि आपके पास हाइड्रोजनेशन एक एडिशन रिएक्शन है, जबकि हाइड्रोजीनोलाइसिस आपके पास एक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है, यानी कि इसमें हेलोजन ग्रुप हाइड्रोजन से रिप्लेस हो जाता है। उसके अलावा स्टूडेंट्स यहाँ पे सिग्मा बॉन्ड ब्रेक होता है, अनलाइक दैट ऑफ हाइड्रोजनेशन जहाँ पे पाई बॉन्ड ब्रेक होता है। हो, आई होप कि स्टूडेंट्स आपके पास ये जनरल कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। उसके अलावा स्टूडेंट्स हम ऐसा करते हैं कि एक जनरल सी एग्जांपल ले लेते हैं जिसमें आपके पास मिथाइल आयोडाइड है जो कि हाइड्रोजन मॉलिक्यूल से रिएक्ट कर रहा है in the presence of palladium charcoal catalyst. और स्टूडेंट्स एज अ रिजल्ट आपके पास क्या हो रहा है कि यहाँ पे रिप्लेस हो जाएगा with that of methane plus students आपके पास जनरेट हो जाएगा हाइड्रोजन आयोडाइड। आई होप कि स्टूडेंट्स आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। इस टिपिकल एग्जांपल के थ्रू आपने मिथाइल आयोडाइड को पैलेडियम चारकोल की प्रेजेंस में हाइड्रोजन मॉलिक्यूल से रिएक्ट करवाया, एज अ रिजल्ट आपके पास मीथेन और हाइड्रोजन आयोडाइड जनरेट हुए। नेक्स्ट स्टूडेंट्स आगे चलते हैं, डीकार्बोक्सिलेशन ऑफ मोनोकार्बोक्सिलिक एसिड्स को डिस्कस करते हैं कि मोनोकार्बोक्सिलिक एसिड्स की सॉल्ट में से आप कार्बन डाइऑक्साइड को रिमूव करके कैसे alkenes जनरेट कर सकते हैं। स्टूडेंट्स आपके पास डीकार्बोक्सिलेशन का मतलब यह है कि आपने कार्बन डाइऑक्साइड को एक मॉलिक्यूल में से रिमूव करना है।
अब स्टूडेंट्स आपके पास ये रिमूवल दो तरह का हो सकता है। एक तो इलेक्ट्रोलिसिस, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से रिलेटेड एक मेथड है जिसको हम अभी डिस्कस करेंगे। एक मेथड स्टूडेंट्स आपके पास कंपैरेटिवली थोड़ा ईजी है, जिसके अंदर क्या होता है कि सोडियम सॉल्ट हम लेते हैं किसी फैटी एसिड की, उसको आप हीट करते हैं सोडा लाइम के साथ, तो स्टूडेंट्स आपके पास अल्केन और सोडियम कार्बोनेट जनरेट होता है। अब स्टूडेंट्स याद रखिएगा यहाँ पे आपके पास carbon carbon डाइऑक्साइड की फॉर्म में रिमूव नहीं हुआ बल्कि कार्बोनेट की फॉर्म में रिमूव हुआ है। स्टूडेंट्स हम इसको एक एग्जांपल से रेफर कर लेते हैं कि आपके पास सोडियम सॉल्ट है फैटी एसिड की, हम अल्काइल ग्रुप को आर ग्रुप से रिप्रेजेंट करें, यानी कि हम जनरली एक अल्काइल ग्रुप ले रहे हैं जिसका हमारे पास सॉल्ट प्रेजेंट है C O O negative N A positive. अब स्टूडेंट्स हमारे पास जो टिपिकल कार्बोक्सिलिक एसिड होता है या फैटी एसिड होता है उसका ये फॉर्मूला होता है। अगर इस हाइड्रोजन को हम सोडियम से रिप्लेस कर दें तो ये उस एसिड का सॉल्ट बन जाएगा, यानी कि ये हमारे पास बन जाएगा सोडियम अल्केओनेट। टिपिकल स्टूडेंट्स हमारे पास इसका जो नाम है वो होगा सोडियम अल्केओनेट। स्टूडेंट्स ये जो आपके पास नेमिंग है ये फर्दर आपको आगे चैप्टर्स में क्लियर हो जाएगी। अब इसका रिएक्शन स्टूडेंट्स अगर हम कराएं सोडा लाइम के साथ, सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्शन करवाएं in the presence of lime C A O, तो स्टूडेंट्स आपके पास क्या होगा, डीकार्बोक्सिलेशन हो जाएगी in the form of sodium carbonate. अब स्टूडेंट्स आपके पास क्या होगा कि ये टिपिकली आपके पास निकल गया in the form of sodium carbonate, three oxygen atoms थे with that of C O three और एन ए टू। स्टूडेंट्स ये इसका सोडियम कार्बोनेट का फॉर्मूला यहाँ से पूरा हो गया और जो स्टूडेंट्स आपके पास हाइड्रोजन रह गई वो अल्काइल ग्रुप के साथ अटैच हो गई और आपके पास रिजल्टिंग अल्केन आ गया। अब स्टूडेंट्स हम ले लेते हैं एक टिपिकल फैटी एसिड की सॉल्ट की example in the form of sodium propionate C H three C H two C double bond O negative N A positive plus N A O H in the presence of C A O. अब स्टूडेंट्स यहाँ पे हम काउंट करते हैं कि कितने carbon है, वन टू थ्री। तो स्टूडेंट्स ये आपके पास प्रोपियोनिक एसिड की सॉल्ट है सोडियम प्रोपियोनेट, इसको हम सोडा लाइम से ट्रीट करते हैं, यानी कि कॉस्टिक सोडा की प्रेजेंस में in the presence of lime treat करते हैं। तो स्टूडेंट्स हमारे पास क्या जनरेट होता है, ये आपके पास पूरा मॉलिक्यूल निकल जाएगा सोडियम कार्बोनेट का और पीछे स्टूडेंट्स आपके पास ये जो हाइड्रोजन है ये इस carbon के साथ अटैच हो जाएगा और आपके पास जनरेट होगा ethane, C H three bond C H three plus N A two C O three, यानी कि हमारे पास इथेन जनरेट होगा। नेक्स्ट स्टूडेंट्स आपके पास मेथड आता है इलेक्ट्रोलिसिस से रिलेटेड। इलेक्ट्रोलिसिस का मतलब ये है कि स्टूडेंट्स आप क्या करते हैं कि एक्वस सोल्यूशन लेते हैं एक सॉल्ट का, उसको आप ट्रीट करते हैं इलेक्ट्रोलिटिक सेल के अंदर। अब स्टूडेंट्स आप उस एसिड का एक्वस सोल्यूशन ले रहे होते हैं, यानी कि उस सॉल्ट का, उस एसिड के सॉल्ट का आप टिपिकली एक्वस सोल्यूशन ले रहे होते हैं और स्टूडेंट्स आप क्या करते हैं कि उसको इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करते हैं in the presence of anode and cathode. तो स्टूडेंट्स क्या होता है कि आपके पास करंट जनरेट होता है और स्टूडेंट्स आपके पास क्या होता है कि आपके पास कुछ मॉलिक्यूल जो है वो एनोड पे मूव करता है, कुछ स्टूडेंट्स आपके पास कैथोड पे लिबरेट होता है या आपके पास जनरेट होता है, उसको स्टूडेंट्स हम स्टडी कर लेते हैं। आगे चलते हैं स्टूडेंट्स, हम सेकंड मेथड डिस्कस करते हैं से रिलेटेड सेकंड मेथड है स्टूडेंट्स आपके पास कोल्ब्स इलेक्ट्रोलिटिक मेथड। अब स्टूडेंट्स हो इसमें भी यही रहा है कि आपके पास जो कार्बन डाइऑक्साइड का मॉलिक्यूल है वो रिमूव हो रहा है from that of the salt of an acid, जैसे कि स्टूडेंट्स मैंने पहले डिस्कस किया। लेकिन स्टूडेंट्स इसमें क्या हो रहा होता है कि आप टिपिकली एक सॉल्ट लेते हैं R C double bond O, O negative, N A positive. अब स्टूडेंट्स फॉर एग्जांपल ये आपके पास सोडियम सॉल्ट है एक एसिड का। आपने क्या करना है स्टूडेंट्स, आपने इस सॉल्ट का एक्वस सोल्यूशन लेना है और उसको आपने इलेक्ट्रोलाइटिक सेल के अंदर प्लेस कर देना है, यानी कि ये इलेक्ट्रोलाइट की तरह काम कर रहा होगा। इसमें स्टूडेंट्स आपके पास क्या होगा कि एनोड पे आपके पास अल्केन जनरेट होगा, जबकि स्टूडेंट्स आपके पास कैथोड पे एक बेस जनरेट होगी along with that of hydrogen gas. अब स्टूडेंट्स आपके पास ये रिएक्शन जो हो रहा है ये भी आपके पास हो रहा है typically using the sodium alkanoate, या स्टूडेंट्स आपके पास ये potassium salt of carboxylic acid भी हो सकती है, या स्टूडेंट्स आपके पास ये sodium salt of monocarboxylic acid भी हो सकती है। स्टूडेंट्स याद रखिएगा कि आपके पास ये जो प्रोसीजर होता है या इस प्रोसेस के थ्रू आप सिर्फ सिमेट्रिकल alkanes बना सकते हैं, यानी कि students those alkanes that have even number of carbon atoms उनको स्टूडेंट्स हम कहते हैं सिमेट्रिकल अल्केन। जैसे कि स्टूडेंट्स आपके पास that alkane having 4 carbon atoms उसको हम कहेंगे सिमेट्रिकल अल्केन। देन स्टूडेंट्स आपके पास जो हैविंग 2 carbon एटम उनको हम कहेंगे सिमेट्रिकल अल्केन। तो स्टूडेंट्स एंड वाइस वर्सा। तो स्टूडेंट्स ओवरऑल रिएक्शन जो है वो हम डिस्कस कर लेते हैं कि in the presence of water आपके पास इलेक्ट्रोलिसिस होती है, यानी कि आप जब इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करते हैं तो आपके पास प्रोडक्ट्स जनरेट होती हैं इलेक्ट्रोड्स के ऊपर in the form of alkane, in the form of alkane plus carbon dioxide plus students आपके पास जनरेट हो रही होती है बेस, प्लस स्टूडेंट्स आपके पास जनरेट हो रही होती है in the form of potassium hydroxide और sodium hydroxide. Sodium hydroxide in the case of अगर आप सोडियम सॉल्ट यूज करें, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड अगर आप पोटेशियम सॉल्ट यूज करें, प्लस स्टूडेंट्स आपके पास हाइड्रोजन गैस लिबरेट हो रही होती है। अब स्टूडेंट्स टिपिकली जो हम अभी स्पेसिफिक एक सॉल्ट डिस्कस करने जा रहे हैं वो है आपके पास potassium salt of acetic acid, C H three. ये स्टूडेंट्स आपके पास एसिटिक एसिड का फॉर्मूला ये होता है C H three C double bond O O H. अब स्टूडेंट्स इस एच को अगर हम पोटेशियम से रिप्लेस कर देंगे तो ये बन जाएगा potassium salt of acetic acid. तो स्टूडेंट्स आपके पास जो मेजर प्रोडक्ट्स हैं वो वही बनती हैं जो कि आपके सामने मेंशन है। अब स्टूडेंट्स होता क्या है कि आपके पास सोल्यूशन के अंदर ये जो सॉल्ट होता है ये आयनाइज हो जाता है in the form of cation and anion, O negative plus K positive. अब स्टूडेंट्स एट एनोड क्या होता है, एट एनोड स्टूडेंट्स आपके पास कोई भी मॉलिक्यूल इलेक्ट्रॉन लूज करता है और वो इलेक्ट्रॉन्स मूव करते हैं कैथोड की तरफ, जो कि स्टूडेंट्स फिर बाद में आपका जो भी रिस्पेक्टिव मटेरियल है वो कैथोड पे क्या हो रहा होता है, डिपॉजिट हो रहा होता है इलेक्ट्रॉन्स एक्सेप्ट करके। अब स्टूडेंट्स इस केस में आपके पास क्या है कि एनोड पे C H three C double bond O O negative. अब स्टूडेंट्स इस केस में क्या होगा कि इलेक्ट्रॉन लूज करके ये एक फ्री रेडिकल में कन्वर्ट हो जाएगा, ये आयन प्लस 2 इलेक्ट्रॉन। अब स्टूडेंट्स ये फ्री रेडिकल में कन्वर्ट हो गया। अब स्टूडेंट्स क्या होगा आपके पास C H three C double bond O अब स्टूडेंट्स आपके पास ये जो बॉन्ड है, ये जो आपके पास फ्री रेडिकल है, स्टूडेंट्स आपके पास जो फ्री रेडिकल है ये होमोलिटिक फिशन के रिजल्ट में जो आपके पास ये आता है और ये बहुत ज़्यादा रिएक्टिव और अनस्टेबल कंपाउंड होता है। अब स्टूडेंट्स ये वाला जो आपके पास फ्री रेडिकल का मतलब ये है कि इसके अंदर एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, वो अनस्टेबल है, तो अब वो क्या करेगा कि अपनी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को मूव करेगा और एक बॉन्ड बनाएगा। वो कैसे? इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इनवर्ड मूव होगी, यहाँ पे डबल बॉन्ड बन जाएगा। ये स्टूडेंट्स कार्बन डाइऑक्साइड की फॉर्म में आपका जो ये पार्ट है ये रिमूव हो जाएगा, जबकि स्टूडेंट्स आपके पास ये जो बॉन्ड है ये ब्रेक हो जाएगा और एज अ रिजल्ट स्टूडेंट्स आपके पास क्या होगा कि मिथाइल फ्री रेडिकल जनरेट हो जाएगा प्लस सी ओ टू। अब स्टूडेंट्स आपके पास काफ़ी सारे मिथाइल रेडिकल जब जनरेट होंगे तो वो आपस में रिएक्ट करके अल्केन जनरेट करेंगे प्लस सी एच थ्री। ये स्टूडेंट्स आपके पास बनाया लेगा ईथेन। ये स्टूडेंट्स आपके पास एनोड पे बन गया आपके पास typical alkane in the form of ethane. अब स्टूडेंट्स कैथोड पे आपके पास क्या हो रहा होगा कि वाटर मॉलिक्यूल्स जो हैं आपके पास वो क्या करेंगे, एनोड से इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेंगे और क्या करेंगे कि इसको कन्वर्ट कर देंगे टू ओ एच नेगेटिव में, यानी कि हाइड्रोक्सिल आयंस जनरेट होंगे और हाइड्रोजन लिबरेट हो जाएगी कैथोड से। अब स्टूडेंट्स ये जो आपके पास हाइड्रोक्सिल आयंस हैं ये क्या करेंगे कि आपके सोल्यूशन के अंदर जो पोटेशियम आयंस प्रेजेंट हैं उनसे रिएक्ट कर जाएंगे, एज अ रिजल्ट आपकी जो बेस है वो जनरेट हो जाएगी। तो स्टूडेंट्स आपके जो ओवरऑल रिएक्शन मैंने सबसे ऊपर मेंशन किया था उसको ये जस्टिफाई कर देगी। स्टूडेंट्स याद रखिएगा ये रिएक्शन आपकी पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है। ये आपके पास अल्कीन्स के केस में भी हम डिस्कस करेंगे, alkynes के केस में भी डिस्कस करेंगे और स्टूडेंट्स आपके पास तमाम के अंदर यही फ्री रेडिकल मैकेनिज्म रन कर रहा होता है जो कि जनरेट कर रहा होता है आपके रिस्पेक्टिव alkanes, alkenes और alkynes. ये स्टूडेंट्स आपके लॉन्ग के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। देन स्टूडेंट्स आगे हम डिस्कस करते हैं कि फ्रॉम कार्बोनिल कंपाउंड्स यानी कि एल्डिहाइड्स और कीटोन्स की मदद से आप कैसे जनरेट कर सकते हैं alkanes. अब स्टूडेंट्स आपके पास मुख्तलिफ तरह के रिएजेंट्स होते हैं जो कि आप यूज करते हैं फॉर रिडक्शन। अब स्टूडेंट्स याद रखिएगा कि जब भी आप कार्बोनिल कंपाउंड्स यूज करते हैं एल्डिहाइड्स या कीटोन्स, उनकी जब आप रिडक्शन करते हैं in the presence of nascent hydrogen तो स्टूडेंट्स आपके पास alkanes जनरेट होते हैं। अब स्टूडेंट्स आपके पास डिफरेंट रिएजेंट्स होते हैं जो कि नेसेंट हाइड्रोजन लिबरेट करते हैं जो कि फर्दर आपके कंपाउंड को रिड्यूस करती है। अब स्टूडेंट्स आपके पास एल्डिहाइड्स और कीटोन्स को पहले हम लिख लेते हैं, C H three C double bond O C H three, ये हो गया स्टूडेंट्स आपके पास कीटोन। देन स्टूडेंट्स आपके पास हो गया एल्डिहाइड। ये टिपिकल फंक्शनल ग्रुप स्टूडेंट्स हम लास्ट चैप्टर में डिस्कस कर चुके हैं, आप इनको फर्दर भी डिस्कस करेंगे। अब स्टूडेंट्स इंडिविजुअली इन दोनों कंपाउंड्स ने नेसेंट हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करना है। अब ये नेसेंट हाइड्रोजन आपके पास प्रोड्यूस किस रिएजेंट ने किया है उसको हम देख लेते हैं। स्टूडेंट्स आपके पास जब हम कीटोन की बात करते हैं तो कीटोन की केस में और एल्डिहाइड की केस में, दोनों की केस में स्टूडेंट्स अलग अलग रिएजेंट्स हैं जो कि इनको रिस्पेक्टिव कंपाउंड्स के अंदर कन्वर्ट कर रहे होते हैं। कीटोन्स की केस में स्टूडेंट्स आपके पास जिंक मरकरी अमलगम यूज हो रहा होता है, यानी कि जिंक मरकरी का mixture in hydrochloric acid use हो रहा होता है। जबकि students in the case of aldehyde आपके पास हाइड्रोजीन यूज हो रही होती है N two H four in base in potassium hydroxide at 200 degree Celsius temperature. तो स्टूडेंट्स आपके पास हाइड्रोजीन इन KOH जब यूज होती है 200 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर, तो स्टूडेंट्स आपके पास क्या होता है, रिस्पेक्टिव alkanes के अंदर कन्वर्ट होते हैं। कीटोन स्टूडेंट्स आपके पास कन्वर्ट हो जाता है प्रोपेन के अंदर, C H three C H two C H three plus water, जबकि स्टूडेंट्स आपके पास एसिटल्डिहाइड कन्वर्ट हो रहा होता है C H three C H three यानी कि ईथेन के अंदर कन्वर्ट हो रहा होता है प्लस दैट ऑफ वाटर। अब स्टूडेंट्स आपके पास जो रिएजेंट रिड्यूस कर रहा है कीटोन को अल्केन के अंदर, उसको स्टूडेंट्स हम कहते हैं क्लेमेंसन मेथड। यानी कि स्टूडेंट्स आपके पास इस टिपिकल रिएजेंट को, इस टिपिकल रिएक्शन को जिसके अंदर ये specific reagent in the form of zinc mercury amalgam use किया जा रहा होता है, इसको आप कहते हैं क्लेमेंसन रिडक्शन, क्लेमेंसन रिडक्शन। जबकि स्टूडेंट्स आप जिस केस में हाइड्रोजीन को इन बेसिक सॉल्यूशन यूज कर रहे होते हैं at 200 degree Celsius for the reduction of aldehyde into that of respective alkane, तो स्टूडेंट्स उस टिपिकल रिएक्शन को आप कह रहे होते हैं Wolff Kishner reduction, Wolff Kishner reduction. तो स्टूडेंट्स ये जो आपको दोनों रिएजेंट्स हैं ये आपको लाजमी मेमोराइज करने होंगे विद देयर नेम्स, ताकि आप इनको डिफ्रेंशिएट कर सकें। नेक्स्ट स्टूडेंट्स हम चलते हैं, ये देखते हैं कि आप ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के थ्रू कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं alkanes. स्टूडेंट्स आपके पास हम ग्रिग्नार्ड रिएजेंट्स को अल-, अल्काइल हेलाइड्स वाले चैप्टर के अंदर थॉरली डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो स्टूडेंट्स हम ये देख लेते हैं कि आपके पास ग्रिग्नार्ड रिएजेंट केमिकली होता क्या है। स्टूडेंट्स आपके पास अल्काइल मैग्नीशियम हेलाइड को आप ग्रिग्नार्ड रिएजेंट कहते हैं। ये अल्काइल स्टूडेंट्स आपके पास कोई भी अल्काइल ग्रुप हो सकता है, या आपके पास मिथाइल भी हो सकता है, या आपके पास इथाइल भी हो सकता है, यानी कि स्टूडेंट्स आपके पास कोई भी होता है। ये रिएजेंट स्टूडेंट्स आपके पास बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होता है, इसलिए आपकी ऑर्गेनिक लैब्स में बहुत ज़्यादा यूज़ किया जा रहा होता है। स्टूडेंट्स आप फर्दर आने वाले चैप्टर्स में इसको थॉरली डिस्कस भी करेंगे। मैं एक रिएक्शन आपके सामने डिस्कस कर लेती हूँ जो कि इसका वाटर के साथ है। यहाँ पे हम स्टूडेंट्स इसके लिए ज़रा स्पेसिफिक हो जाते हैं, हम यूज़ कर लेते हैं मिथाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड। अब स्टूडेंट्स हम देखेंगे कि मिथाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड वाटर के साथ रिएक्ट करके कैसे अल्केन जनरेट करता है। स्टूडेंट्स एक बात याद रखिएगा कि ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की ये खासियत है कि ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के मैग्नीशियम पे पॉजिटिव चार्ज होने की वजह से अल्काइल ग्रुप पे नेगेटिव चार्ज आ जाता है, यानी कि आपके पास मैग्नीशियम इतना ज़्यादा पॉजिटिव होता है कि उसके कंपैरिजन में आपके पास इलेक्ट्रॉन डेंसिटी मिथाइल ग्रुप पे नेगेटिव हो जाती है। दैट इज वाई स्टूडेंट्स आपके पास ये आपके पास इलेक्ट्रॉन रिच हो जाता है, यानी कि अल्काइल ग्रुप हालांकि आपके पास इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट सेंटर है, लेकिन मैग्नीशियम की इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी की वजह से ये आपके पास इलेक्ट्रॉन रिच हो जाता है। दैट इज वाई स्टूडेंट्स ये क्या करता है कि ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट सेंटर पे अटैक करता है। एज अ रिजल्ट ये स्टूडेंट्स आपके पास बॉन्ड यहाँ से ब्रेक हो जाता है और एज अ रिजल्ट स्टूडेंट्स आपके पास मीथेन जनरेट होता है, C H four मीथेन आपके पास जनरेट होता है स्टूडेंट, साथ में आपके पास एक कम्प्लेक्स जनरेट होता है जो कि मैग्नीशियम ब्रोमीन हाइड्रोक्साइड की फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। बिल्कुल स्टूडेंट्स आपके पास इसी तरह आप अल्काइल की जगह अगर इथाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड यूज़ करें और उसका वाटर के साथ रिएक्शन करवाएं तो आपके साथ आपके पास इथेन जनरेट होगा। प्रोपाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड का अगर आप वाटर के साथ रिएक्शन कराएं तो आपके पास प्रोपेन जनरेट होगा एंड वाइस वर्सा। स्टूडेंट्स याद रखिएगा कि ये रिएक्शन आपके पास टिपिकली ऑर्गेनिक सॉल्वेंट के अंदर हो रहा होता है।